Hello friends, welcome back to Preschool Teaching. इस वीडियो में हम एक बहुत ही छोटे से वर्ड की बात करने वाले हैं और ये वर्ड बहुत ज़्यादा यूज़ होता है, लेकिन इसको बोलने के दो तरीके होते हैं। कहाँ पे इसको कैसे बोलना है उसके बारे में हम डिस्कस करेंगे, और अगर हम खुद से ठीक से बोलेंगे तो बच्चे हमें देख देख के ठीक से बोलना सीख जाएंगे, उनको भी इस चीज़ का कन्फ्यूजन नहीं रहेगा। सो वर्ड क्या है? वर्ड है T H E, yes, the. So the को हम दो तरीके से बोलते हैं, द और दी। कुछ लोग इसको दा भी बोलते हैं, बट जनरली इसको जो करेक्ट बोलने का तरीका होता है वो है the and the. So the कब बोलते हैं और दी कब बोलते हैं, चलिए इस बात को समझते हैं। सो, इसके लिए एक बहुत छोटा सा रूल है कि जब भी टी एच ई के बाद कॉन्सोनेंट साउंड से वर्ड शुरू होता है तो हम उसको बोलते हैं द। सो जैसे कि the cat, the garden, the train, the boy. So इन सभी वर्ड में द के जस्ट बाद जो वर्ड आ रहा है उसकी जो फर्स्ट साउंड है वो कॉन्सोनेंट साउंड है, और जब टी एच ई के बाद जो वर्ड है वो वॉवल साउंड या वॉवल से शुरू होता है, उसके लिए जब हम बोलते हैं तो बोलेंगे दी। सो जैसे कि the office, the eagle. So ये थे कुछ एग्जाम्पल। अब चलिए देखते हैं कि हम इसको सेंटेंस में कैसे यूज़ करते हैं। सो जैसे पहला एग्जाम्पल है this is the end of the movie. So इसमें दो बार टी एच ई हमने यूज़ किया है। सो पहली बार हम बोलेंगे दी एंड और दूसरी बार हम बोलेंगे द मूवी, क्योंकि पहले वाले में जैसे ही टी एच ई आया है उसके नेक्स्ट जो वर्ड है उसमें ई है, वॉवल है। सो हम उसको बोलेंगे दी एंड, और जो बाद में है उसमें कॉन्सोनेंट साउंड है, कॉन्सोनेंट है, तो उसको हम बोलेंगे the movie. So next example है जैसे this is the only option, this is the only option. So जब हम जल्दी जल्दी बोलते हैं तो इतना डिफरेंस नहीं पता चलता, बट ध्यान से अगर सुनेंगे तो आपको पता चलेगा। जैसे हमने बोला this is the only option, this is the only option. Next example, the morning was pleasant but the afternoon was really hot. So पहले हमने बोला द मॉर्निंग और दूसरी बार हमने बोला the afternoon. Next example, he received the honourable reward. So honourable में क्या है कि पहले हमने एच लिखा है, लेकिन जो साउंड आ रही है वो साउंड ऑनरेबल है, ओ, ओ, जो कि एक वॉवल साउंड है। सो, ज़रूरी नहीं है कि अगर एच एक कॉन्सोनेंट है लेकिन उसकी जो साउंड है हमें साउंड पे ध्यान देना है, इसीलिए मैं शुरू से बोल रही हूँ कि कॉन्सोनेंट साउंड, कॉन्सोनेंट के साथ साथ उसकी साउंड भी हमको सुननी है। सो ऑनरेबल में फर्स्ट साउंड क्या आती है, ओ, सो इसलिए हम उसके साथ बोलेंगे दी ऑनरेबल। उसी तरीके से next example, the university is very far. तो यहाँ हमने दी नहीं बोला, जबकि यहाँ पे जो नेक्स्ट वर्ड शुरू हो रहा है उसका फर्स्ट लेटर क्या है, यू, लेकिन जो उसकी साउंड है वो आ रही है य, यूनिवर्सिटी य।
सो, य एक कॉन्सोनेंट साउंड है। सो, इसलिए हमने यहाँ पे दी ना बोल के द बोला है the university. So I hope कि ये क्लियर हो गया आपके लिए भी। सो, जब भी आप बात करें या रीडिंग करें कुछ भी करें तो बच्चों के सामने आप इसको करेक्टली यूज़ कीजिए। बहुत ही सिंपल सा रूल है और अगर आप इसकी प्रैक्टिस करेंगे तो आपको बहुत जल्दी इसकी आदत भी पड़ जाएगी कि कब आपको द बोलना है और कब दी बोलना है। So just for recap the जब भी कोई कॉन्सोनेंट साउंड आती है इमीडिएटली आफ्टर द और दी जब भी कोई वॉवल साउंड आती है just after the. So I hope this video was helpful for you. I will see you in my next video. Till then, bye bye.